Friends, आज मैं आपको vi official 2.0 network setting दिखाने वाला हूं, जिसके यूज करके आप vi या फिर Vodafone Idea SIM में इंटरनेट स्पीड को बूस्टअप कर सकते हो, बहुत ज़्यादा इंक्रीज कर सकते हो। एंड अगर आप गेम वगैरह खेलते हैं तो इस APN setting को आप डेफिनेटली ट्राई करके देखिएगा Vodafone Idea या फिर vi sim में आपको इससे बहुत मदद मिलने वाला है। तो अभी से इस वीडियो पे एक लाइक कर दीजिए और अगर आपने अभी तक TechnoMind Ujjwal चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी जाकर सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस पाने के लिए। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो किसी भी न्यू APN setting को सेट करने से पहले उसे हमें क्रिएट करना पड़ता है और क्रिएट करना बहुत आसान है। इसके लिए आप सिंपली सेटिंग ऑप्शन में जाइए, उसके बाद SIM card and mobile network, then आपके पास जो भी सिम है vi, Vodafone या फिर idea, उसे आप ओपन कीजिए। ओपन करने के बाद आपको एक्सेस पॉइंट नेम पे जाना है। उसके बाद आपको ये जो प्लस आइकॉन दिख रहा है उस पर आपको टैप कर देना है, तो आपके सामने ए वाला फॉर्म आ जाएगा। यहाँ पर ही आपको सब कुछ स्टेप बाय स्टेप फिल करते जाना है, जो जो चीज़ मैं आपको दिखाऊंगा तभी आपके फ़ोन में ये वाला new Vi official 2.0 APN setting सही से क्रिएट हो पाएगा। सबसे पहले आपको फिलअप करना रहता है नेम। आप नेम पे क्लिक कीजिए और यहाँ पर आपको डालना पड़ेगा VI space pro space 2.0 और यहाँ पे डेफिनेटली V और P जो है कैपिटल लेटर में आपको रखना है। उसके बाद आता है APN। APN पर आपको डाल देना है VI 2020 4G, सब कुछ एक साथ, और यहाँ पर भी आपको V और G जो है कैपिटल लेटर में रखना पड़ेगा। उसके बाद आता है प्रॉक्सी not set, उसके बाद पोर्ट not set, उसके बाद आता है यूजर नेम। यूजर नेम पर आपको यहाँ पे vi official India सब कुछ स्मॉल लेटर में और एक साथ लिख देना है। उसके बाद पासवर्ड not set, उसके बाद सर्वर। सर्वर काफ़ी इंपॉर्टेंट है इस APN setting के लिए और यहाँ पर आपको सर्वर डालना है www.myvi.in, सब कुछ स्मॉल लेटर में। उसके बाद आता है MMSC not set, उसके बाद AMS proxy not set, उसके बाद AMS port not set. इसके बाद दो इंपॉर्टेंट सेटिंग आ जाता है जो कि है MCC and MNC। ये आपका एरिया कोड है, इसे आपको बिल्कुल भी चेंज नहीं करना है। इसे अगर आप चेंज कर देंगे तो भाई आपको इंटरनेट स्पीड में बहुत दिक्कतें हो सकता है। उसके बाद आता है ऑथेंटिकेशन टाइप, उस पर आप क्लिक कीजिए और यहाँ पर जो 4 नंबर वाला ऑप्शन आ रहा है PAP और CHAP करके, इस पर आपको ऑथेंटिकेशन टाइप को सेट करना है। उसके बाद APN type not set या फिर डिफॉल्ट जो भी है आपके फ़ोन में उसी को आप रहने दो। उसके बाद आता है APN protocol. ये काफ़ी सारे डिवाइसेस में क्या होता है IPv4 या फिर 6 रहता है, इसे आपको चेंज करके IPv4/IPv6 मतलब ये जो 3 नंबर वाला ऑप्शन है उस पर सेट करना है। उसके बाद आता है APN roaming protocol. ये भी काफ़ी सारे डिवाइसेस में 4 या फिर 6 रहता है IPv, इसे भी आपको चेंज करके IPv4/IPv6 पे सेट करना है। उसके बाद आता है one of the most important setting जिसके ऊपर सारा APN setting based है, वो है BRR। But BRR दिखाने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर आपके फ़ोन में बाई चांस ये वाला APN setting काम नहीं करता है तो इसके लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कीजिए, वहाँ पर आपको फिक्स APN करके एक वीडियो मिल जाएगा। तो उस वीडियो में दिखाए गए सेटिंग्स को कर देने से किसी भी फ़ोन में APN setting जो है अच्छे से काम करने लग जाएगा। तो आप देखते हैं one of the most important setting BRR।
BRR देखिए सबसे पहले अनस्पेसिफाइड रहता है, उसे आप अनटिक कीजिए और इस APN के साथ मतलब जो कि VI official 2.0 APN है, इसके साथ आपको हर एक BRR को सेट करना है या फिर सिलेक्ट कर देना है ताकि आपको maximum downloading and uploading speed इस APN से मिल सके। बट अगर आपके फ़ोन में एक से ज़्यादा BRR सपोर्ट नहीं करता है, मतलब कि एक से ज़्यादा BRR सिलेक्ट करने पर आपका ओके का ऑप्शन डिसेबल हो जाता है, तो उस केस में आप सिर्फ और सिर्फ LTE को सिलेक्ट करके BRR को ओके दबा दीजिएगा तो आपके फ़ोन में BRR सेट हो जाएगा। और बाई चांस अगर आप 3G फ़ोन में इस APN को सेट कर रहे हो तो भाई उस केस में आपको सिर्फ और सिर्फ GPRS को सेट करना है BRR पे, ठीक है। उसके बाद आता है MVNO type. MVNO type के अंदर भी कुछ भी चेंजेस करने की ज़रूरत नहीं है, जो भी है उसी को आप रहने दो। इसके बाद सिंपली आपको मोर ऑप्शन पे जाकर इस APN को सेव कर देना है। सेव करते ही आपको दो दो APN देखने को मिलेगा, एक तो हो गया आपका डिफॉल्ट वाला एंड सेकंड में VI Pro 2.0। इस पे आपको एक बार टैप कर देना है तो आपका APN जो है सेट हो चुका है। और आप डेफिनेटली इस APN को VI SIM में या फिर Vodafone Idea SIM में ट्राई करने के बाद बता दीजिएगा इस APN को अप्लाई करने के बाद आपको मैक्सिमम कितना अपलोडिंग या फिर डाउनलोडिंग स्पीड मिला है। और अगर आपने अभी तक इस वीडियो पे लाइक नहीं किया है तो भाई अभी लाइक कर दो और TechnoMind Ujjwal चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना तो भाई बिल्कुल भी मत भूलिएगा, ताकि ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो सबको इन फ्यूचर भी मिल सके। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में।